Hello guys, good morning. आज हम लोग जानने वाले हैं tally पे एक नया टॉपिक के बारे में। Tally में जो हम लोग सामान परचेज करते हैं या फिर सेल्स करते हैं उसका प्राइस हमेशा हमें याद रखना पड़ता है कि मैंने कि, किस कौन सा सामान कितना में ख़रीदा था और उसको कितना में प्राइस में बेचना है। तो ये चीज़ ज़्यादा सामान मेरे पास अगर हो जाता है तो याद रखना नामुमकिन हो जाता है। तो इसके लिए tally में हम क्या करें ताकि ये ऑटोमेटिक प्राइस ले ले। जैसे हम लोग मॉल वगैरह में देखते हैं कि जो भी सामान होता है उसका नाम डालता है प्रोडक्ट नेम, तो प्राइस ऑटोमेटिक ले लेता है। तो जी हाँ दोस्तों, जब सामान हम लोग फर्स्ट टाइम ही परचेजिंग करेंगे उसी समय उसका प्राइस हम लोग फिक्स कर देंगे कि परचेज मैंने इस, इतना में किया था और उसका selling price ये रहेगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि सामान का कैसे हम लोग फर्स्ट टाइम ही स्टैंडर्ड रेट सेट करते हैं और कैसे हम लोग उसको अप्लाई करते हैं। तो चलिए टॉपिक में आप बने रहिएगा। टॉपिक जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं उस टॉपिक का नाम है स्टैंडर्ड रेट। तो टॉपिक वर्क करने के लिए सबसे पहले हम लोग tally को ऑन कर लेते हैं। Tally ऑन करने के बाद जो पहले से कंपनी होगी आपके tally में उसे हम अल्ट एफ थ्री करके शट करके क्रॉस कर देंगे और क्रिएट में जा करके एक न्यू कंपनी बनाएंगे। चलिए न्यू कंपनी हम लोग बना लेते हैं। जैसे मान लिया जाए पी टी बी के नाम से हम एक कंपनी बना लेते हैं, ठीक है, पी टी बी, और इंटर करके हम लोग इंटर करके एक्सेप्ट करेंगे। एक्सेप्ट करने के बाद हम लोग गेटवे ऑफ tally में एस्केप से बैक चले जाएंगे। यहाँ से एस्केप प्रेस कीजिएगा और गेटवे ऑफ tally में ऐसे आप बैक चले जाइएगा। बैक जाने के बाद हम लोग करना क्या है, एफ ट्वेल्व प्रेस करना है। कीबोर्ड से अपने कीबोर्ड में आप एफ ट्वेल्व प्रेस कीजिएगा, एफ ट्वेल्व। यहाँ से आपको एक ऑप्शन दिखेगा एक्ट इन्वेंट्री इन्फो। जी हाँ दोस्तों, यहाँ से थर्ड नंबर ऑप्शन जो आपको दिख रहा है एक्ट इन्वेंट्री इन्फो, इस पे जाना है और इंटर प्रेस करना है। इंटर प्रेस करने के बाद एक ऑप्शन आपको इसमें दिखेगा std. रेट का, standard rate जिसको बोलते हैं, enable standard rate for stock item. जो ये ऑप्शन दिख रहा है enable standard rate for item, इस ऑप्शन को आपको क्या करना है, फिर से यस करना है। और यस करने के बाद फाइनली क्या कर देना है, इसको एक्सेप्ट कर देना है। अब चलिए हम लोग बैक चलते हैं, देखते हैं स्टैंडर्ड रेट हम लोग कैसे परचेज और सेल्स के समय लगा लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग अकाउंट्स में जाएंगे, लेजर में जाएंगे और दो लेजर की मुझे ज़रूरत पड़ेगी, दो लेजर बना लेते हैं। जैसे मैंने एक सेल्स का लेजर बना लिया जो अंडर जाता है सेल्स अकाउंट में, इंटर करके एक्सेप्ट कर लिया। एक लेजर मैंने परचेज का बना लिया, अंडर जाएगा परचेज अकाउंट में और इंटर करके एक्सेप्ट कर लिया। फिर से हम लोग बैक चले जाते हैं और बैक जाने के बाद हमें वह आइटम का ट्रांजैक्शन टोटल करना है जिसका हम डिटेल्स कर लेते हैं। तो चलिए हम लोग यूनिट्स ऑफ मेजर में जाते हैं और यहाँ से एक बना लेते हैं पीस का, पूरा नाम होगा P I E C E, enter करके एक्सेप्ट करेंगे। एक हम लोग यहाँ बना लेते हैं कंप्यूटर का ग्रुप, बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद यहाँ से हम लोग जाएंगे स्टॉक ग्रुप में, इंटर करेंगे और क्रिएट करेंगे एक ग्रुप बनाएंगे हम लोग कंप्यूटर का, C O M P U T E R computer, जो कि अंडर जाता है प्राइमरी में और फाइनली हम लोग एक्सेप्ट करेंगे। फिर से हम लोग बैक चले जाएंगे। बैक जाने के बाद स्टॉक आइटम में जाएंगे। स्टॉक आइटम में जाकर के एक स्टॉक आइटम बना लेंगे, जैसे माउस का बना लिया मैंने M O U S E mouse, और इंटर किया। जब आप स्टॉक आइटम बना रहे होंगे उसी समय आपको नीचे में एक स्टैंडर्ड रेट का ऑप्शन देगा। यहाँ से आप कंप्यूटर डालिएगा, इंटर कीजिएगा, यहाँ से आप पीस डालिएगा और पीस डाल के जैसे ही इंटर कीजिएगा एक ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख जाएगा सेट स्टैंडर्ड रेट्स। इसी ऑप्शन को आपको यस करना है और यस करने के बाद यहाँ से डेट डाल लेना है जिस डेट को आप ये रेट सेट करना चाहते हैं, और ये कॉस्ट प्राइस पूछ रहा है, ठीक है। तो इधर हम लोग स्टैंडर्ड कॉस्ट प्राइस डाल लेंगे। जैसे मान लीजिए माउस का मेरा कॉस्ट प्राइस है टू फिफ्टी, दो सौ पचास रुपया, तो मैंने दो सौ पचास डाल लिया और उसी रेट से माउस को मैं बेचूंगा तीन सौ बीस रुपये में, तो मैंने यहाँ से selling price तीन सौ बीस डाल लिया और फाइनली करके एक्सेप्ट कर लिया। जी हाँ दोस्तों, मैंने परचेज़ किया था माउस, माउस का मेरा कॉस्ट प्राइस था दो सौ पचास, तो मैंने selling price तीन सौ बीस मैंने यहाँ से डाल लिया। अब मुझे कुछ नहीं करना है। अब मुझे अगर ट्रांजेक्शन्स करनी है तो चलिए हम लोग ट्रांजैक्शन करके देख लेते हैं क्या ये रेट जो है ऑटोमेटिक ले रहा है मेरा कंप्यूटर। तो बिल्कुल लेगा। यहाँ से अकाउंटिंग वाउचर में जाएंगे, इंटर प्रेस करेंगे, एफ नाइन करेंगे परचेज, यहाँ से पार्टी नेम डाल करके इंटर करके नीचे आएंगे, लेजर परचेज का डालेंगे और यहाँ सामान हम माउस डालेंगे। माउस डालने के बाद यहाँ नंबर ऑफ क्वांटिटी जैसे ही डालिएगा रेट ऑटोमेटिक बाय डिफॉल्ट ले लेगा आपको। जैसे मान लीजिए माउस मैंने 400 पीस खरीद रखा है, यहाँ से 400 मैंने टाइप किया तो देखिए रेट ऑटोमेटिक 250 आ गया, ठीक है। और फाइनली आप इंटर करके एक्सेप्ट कर सकते हैं। यहाँ से नरेशन लिख लीजिएगा बीइंग परचेज। तो जी हाँ दोस्तों, इस तरह से आप भी चाहते हैं कि मेरा जो प्राइस है वो फिक्स हो जाए ताकि मेरा, मेरे पास बहुत आइटम है, हम सारे आइटम का प्राइस याद नहीं रख पा रहे हैं, तो इस तरह से आप प्राइस फिक्स कर सकते हैं। अगर आप इसे सेल्स करना चाहते हैं तो एफ एट करके देख लेते हैं। तो एफ एट करेंगे, यहाँ से सेल्स का बॉक्स आएगा, इंटर करके नीचे आएंगे हम लोग और नीचे मैंने सेल्स का लेजर डाला, यहाँ से इंटर करेंगे और जो सामान है मेरे पास वो सामान का नाम डालेंगे। फोर हंड्रेड पीस मेरे पास अवेलेबल है माउस। इसमें से हम मान लिया जाए कि थ्री पीस हम सेल्स करना चाहते हैं तो थ्री पीस डालेंगे। जैसे थ्री डालेंगे थ्री ट्वेंटी का रेट आ जाएगा, जैसे मैंने थ्री ट्वेंटी रेट सेल्स के लिए सेट किया था। इंटर करेंगे और इंटर करके नरेशन लिखेंगे बीइंग सेल्स, बीइंग सोल्ड, और फाइनली क्या करेंगे हम लोग इंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे। तो इस तरह परचेज और सेल्स का काम हम लोग करेंगे। अगर मान लिया जाए कि किसी टाइम अगर ये प्राइस चेंज हो गया, क्योंकि परमानेंट ये प्राइस तो रहेगा नहीं, तो फिर से अगर प्राइस अगर चेंज हो गया तो फिर हम अपने सिस्टम में उस प्राइस को कैसे फिर से सेट करेंगे, तो चलिए एक बार उसको भी देख लेते हैं हम लोग। तो अगर मान लिया जाए प्राइस चेंज होकर के दो सौ पचास के जगह थोड़ा सा प्राइस और बढ़ गया, उसका थ्री हंड्रेड उसका प्राइस हो गया, तो फिर हम लोग उसको कैसे सेट करेंगे। तो फिर से हम लोग चले जाएंगे इन्वेंट्री इन्फो में जाएंगे, इंटर करेंगे, यहाँ से स्टॉक आइटम में जाएंगे, इंटर करेंगे और यहाँ से हम लोग अल्टर में चले जाएंगे, इंटर करेंगे। माउस को सेलेक्ट कर लिया, जिस चीज़ का प्राइस इधर उधर हुआ उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा, इंटर कीजिएगा और फिर से यहाँ पे आइएगा और ये स्टैंडर्ड रेट का ऑप्शन दिख रहा है, इसको आप यस लिखिएगा। यस लिखने के बाद आप जैसे ही इसको इंटर प्रेस कीजिएगा ये बॉक्स आपके पास खुल करके पुनः आ जाएगा।
अब जिस डेट को प्राइस चेंज हुआ है वो डेट यहाँ पे डालेंगे, फिर जितना प्राइस चेंज हुआ है वो प्राइस डालेंगे। जैसे अब 300 प्राइस हो गया परचेजिंग प्राइस, तो मैंने 300 डाल लिया। अब 300 में परचेज कर रहे थे, 320 में थोड़ी ना बेचेंगे, थोड़ा सा और प्राइस बढ़ा लेते हैं। तो सपोज मैंने इसका थ्री सिक्सटी कर दिया, 360 कर दिया सपोज फॉर एग्जाम्पल, और एंटर किया, फाइनली क्या कर लिया, एक्सेप्ट कर लिया। अब अगर आप माउस का क्वान्टिटी अगर आप सेल्स करने जाते हैं तो आपसे कितना काटेगा, 360 काटेगा। आप इंटर करें, चलिए एक बार ट्राई कर लेते हैं। एफ एट प्रेस करते हैं, यहाँ से सेल्स का बॉक्स खुलता है, यहाँ से पार्टी नेम कैश डाल के इंटर करके नीचे आते हैं, यहाँ से सेल्स ऑप्शन डालते हैं और यहाँ से माउस को सेलेक्ट करते हैं। जैसे दो पीस मुझे परचेस सेल्स करना है, दो पीस डाला तो देखिए यहाँ से क्वांटिटी 360 ऑटोमेटिक ले लिया। तो इस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं कि अपने भी जो सामान परचेज करेंगे या फिर जो सामान हम लोग सेल्स करेंगे उसका प्राइस हम स्टैंडर्ड की तरह सेट कर देते हैं। जैसे एक बार आप क्वांटिटी का नाम डालिए और यहाँ से एक बार आप नेम ऑफ आइटम डालिए और क्वांटिटी कितना पीस खरीदना है वो डालिए, ऑटोमेटिक रेट आपका सेट हो जाएगा। तो जी हाँ दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Okay, thank you.